के सभी लोगों के लिए खुशखबरी ये है कि कल दिल्ली की कैबिनेट ने एक अहम प्रस्ताव पारित किया है कि जितने भी दिल्ली में झुग्गी के लोग रहते हैं उनके लिए पक्के मकान बनाए जाएंगे। पक्के मकान बनाने का कार्यक्रम शुरू हो गया है और हमें उम्मीद है कि अगले कुछ सालों के अंदर उनको पक्के मकान बना के दिल्ली के झुग्गी के लोगों को हम वहाँ पे शिफ्ट कर देंगे।
सर, जहाँ झुग्गी वहीं मकान।
इससे जहाँ झुग्गी वहीं मकान, तो जहाँ झुग्गी है उसके आसपास दो तीन किलोमीटर के रेडियस में हम जमीन ढूंढ के मकान बनाना शुरू करेंगे। इससे एक तरफ झुग्गी के लोगों को सम्मान की जिंदगी मिलेगी और दूसरी तरफ दिल्ली के अंदर जितनी भी झुग्गी बस्तियां हैं वो धीरे धीरे करके पक्के मकान में शिफ्ट हो जाएंगी।
दिल्ली की झुग्गी बस्तियों में रहने वालों के लिए केजरीवाल सरकार खुशखबरी लेकर आई है। झुग्गी में रहकर गुजर बसर करने वालों को सरकार दो हज़ार बाईस तक पक्के मकान बनाकर देगी। साथ ही सरकार ने फैसला किया है कि जनवरी दो हज़ार पंद्रह तक बनी झुग्गियों को नहीं हटाया जाएगा। देश की राजधानी दिल्ली में आज साढ़े चार लाख से ज़्यादा झुग्गियां मौजूद हैं। जैसा कि मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने ऐलान किया कि दिल्ली के हर झुग्गी वासी को पक्का मकान मिलेगा, तो आज Realty Media की टीम जानने निकली झुग्गी वासियों का हाल और जानने निकली उनसे ही उन्हीं की जुबानी कि केजरीवाल की बात में कितना दम है। जहां झुग्गी वहां मकान योजना के अंतर्गत सरकारी विभागों को जमीन चिन्हित किए जाने के आदेश दिए जा चुके हैं। साथ ही सरकार का कहना है कि पूरी दिल्ली में जमीन तलाशी जा रही है और अगले महीने संगम विहार में पाँच सौ बयासी मकानों की नींव रखी जाएगी।
सर यहाँ से दो किलोमीटर के दायरे पे तो नहीं हो सकता, क्योंकि हमारे दो किलोमीटर दायरे पे तो कोई ज़मीन ही नहीं है जो बन सके। सारे ऑफिस है, बिल्डिंग है जो हमारे यहाँ बन सके, तो हमें तो शायद दूर ही फेंक दिया जाएगा कहीं दिल्ली से बाहर।
यहाँ पर देखने वाली बात यह होगी कि क्या सरकार अपने वादे मुताबिक दो से तीन किलोमीटर के क्षेत्र में झुग्गी वासियों को घर दे पाती है, क्योंकि एक तरफ जहां दिल्ली शहर में तिल रखने की जगह नहीं है, वहां पूरी दिल्ली के झुग्गी वासियों को पक्के मकान देना किसी चमत्कार से कम नहीं होगा। झुग्गियों को तोड़कर पक्के मकान बनाने का जो वादा केजरीवाल ने किया, इसको झुग्गी वासियों ने खूब सराहा और इसका पूरा समर्थन किया। मगर यहाँ पर बड़ा सवाल ये उठता है, क्या दो किलोमीटर की रेंज पर झुग्गियों को तोड़कर पक्के मकान बन पाएंगे? ये तो वक्त ही बताएगा और केजरीवाल सरकार की उपलब्धियां। Realty Media के लिए उत्कर्ष अवस्थी की रिपोर्ट।